Hello everyone, welcome to Excellence Study. आज हम बात करेंगे भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची के बारे में और जानेंगे कि भारतीय संविधान की यह आठवीं अनुसूची क्या है और इसके अंतर्गत क्या-क्या प्रावधान हैं। और इसके साथ ही यह जो सात भारतीय संविधान की जो आठवीं अनुसूची है किस प्रकार से गवर्नमेंट एग्ज़ाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। तो सबसे पहले जानते हैं कि जो यह भारत की जो संविधान की आठवीं अनुसूची है वह किससे संबंधित है। तो जो यह संविधान की आठवीं अनुसूची है यह भारत की भाषाओं से संबंधित है। तो सबसे पहले इसे याद रखना कि जो आठवीं अनुसूची किससे संबंधित है, तो जो यह जो आठवीं अनुसूची है वह भारत की भाषाओं से संबंधित अनुसूची है। और दोस्तों इसमें यह इस जो अनुसूची में कुल 22 भारतीय भाषाओं को शामिल किया गया था। और प्रारंभ में अगर देखें तो यह जो आठवीं अनुसूची है इसमें मूल रूप से 14 भारतीय भाषाओं को शामिल किया गया था। उसके बाद क्रमशः इक्कीसवें संविधान संशोधन अधिनियम और इकहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम और बानवे संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा इसमें और आठ भाषाओं को जोड़ा गया था। इस प्रकार से जो वर्तमान में है आठवीं अनुसूची में जो भारतीय भाषाएँ हैं वह बाईस है। तो चलिए दोस्तों चलते हैं कि यह जो आठवीं अनुसूची है जो भारतीय भाषाओं से संबंधित है इसमें कौन-कौन सी भाषा शामिल है और इसमें कौन-कौन सी भाषा कब-कब जोड़ा गया था। तो दोस्तों सबसे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हमारे और आने वाली ऐसे ही इम्पोर्टेंट वीडियो का नोटिफिकेशन मिलती रहे, ताकि आपको गवर्नमेंट एग्ज़ाम की तैयारी में एक हेल्प मिले। तो चलते हैं। तो दोस्तों जैसे कि आठवीं अनुसूची में कुल 22 भारतीय भाषाएँ शामिल हैं। इसमें देखते हैं कि कौन-कौन सा यह 22 भारतीय भाषा है जो आठवीं अनुसूची में सूचीबद्ध है। तो उसमें से है आसमी है, बंगाली है, गुजराती है, हिंदी है, कन्नड़ है, कश्मीरी है, कोंकणी है, मलयालम है, मणिपुर है, मणिपुरी है, मराठी है, नेपाली है, उड़िया है, पंजाबी है, संस्कृत है, सिंधी है, तमिल है, तेलुगु है, उर्दू है, बोडो है, संथाली है, मैथिली है और डोगरी है। तो इस प्रकार से जो है आठवीं अनुसूची में कुल 22 भारतीय भाषा शामिल है। और इसमें एक बात याद रखने वाली बात है, ध्यान से देखने वाली बात है, गौर करने वाली बात है कि इसमें जो है इंग्लिश भाषा को शामिल नहीं किया गया है। तो इसे आप याद रखें कि इसमें इंग्लिश भाषा को शामिल नहीं किया गया है। फिर बाकी इसमें जो बाईस भारतीय भाषा है, इसे अच्छे से याद कर ले, पढ़ ले, ताकि आप एग्ज़ाम में अगर पूछ दिया जाए जाएगा कि इसमें से कौन सी भाषा शामिल नहीं है, जैसे इसमें चार ऑप्शन दे देंगे आपको, फिर उसमें पूछ देंगे कि तीन ऑप्शन जो भाषा रहेंगे वो सही रहेंगे और एक नहीं रहेंगे, उसको पूछ देंगे कि इसमें से कौन सा शामिल नहीं, या फिर चार भाषा दे देंगे तो उसमें से पूछेंगे कि इसमें से कौन सा शामिल है, तो इसमें और कुछ कुछ अलग अलग हमारे देश में विविधताओं वाला देश है, बहुत ही जहाँ जहाँ देखिए तो बहुत ही विविधता है, बहुत प्रकार की भाषाएँ बोली बोली जाती है। तो फिर आप याद रखें कि इसमें जो बाईस भारतीय भाषा कौन कौन सा है, इसको अच्छे से देख ले, पढ़ ले और इसको अच्छे से और रिवीजन कर ले, रट ले, ताकि आपको एग्ज़ाम में कोई कन्फ्यूज़न ना हो कि कौन कौन सी भारतीय भाषाएँ आठवीं अनुसूची में शामिल हैं। आगे बढ़ते हैं, फिर देखते हैं यहाँ पर कुछ और महत्वपूर्ण तथ्य है जो भारतीय भाषाओं से। तो दोस्तों, जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि चौदह भारतीय भाषाओं में, भाषाओं को शुरू में संविधान में शामिल किया गया था और जो आठ भाषा है उसे जिसमें से सबसे पहले सिंधी भाषा को इक्कीसवें संविधान संशोधन द्वारा उन्नीस सौ सड़सठ में जोड़ा गया था। फिर उसके बाद जो है कोंकणी है और मणिपुरी है, नेपाली है, इसे उन्नीस सौ बानवे के इकहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा शामिल किया गया था। फिर इसी प्रकार से जो बोडो है, डोगरी है, मैथिली है और संथाली है, इसको 2003 के बानवे संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा जोड़ा गया था। तो इस प्रकार से जो संविधान में जो मूल रूप से आठ चौदह भारतीय भाषा शामिल थे, उसमें आठ और भाषा जिसमें सिंधी, कोंकणी, मणिपुरी, नेपाली, बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली को जोड़ा गया था। तो इस प्रकार से वर्तमान स्थिति में कुल बाईस भारतीय भाषा शामिल है और इसमें इम्पोर्टेंट ध्यान देने वाली बात है कि एग्ज़ाम की दृष्टि से तो फिर इसमें मूल रूप से चौदह भारतीय भाषा शामिल थे शुरू में और इसमें सबसे पहले जो भारतीय भाषा को जोड़ा गया था वो सिंधी था और उसके बाद फिर दूसरी बार में तीन भाषाओं यानी कि मणिपुरी, कोंकणी और नेपाली को जोड़ा गया था और तीसरी बार जब जोड़ा गया था उसमें चार भाषा यानी कि बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली को जोड़ा गया था। तो इसे अच्छे से याद रखें। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you. मिलते हैं ब्रेक के बाद।